Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपको short baby kurti बनाना बताऊंगी। तो उसके लिए मैंने सिर्फ एक मीटर कॉटन का फैब्रिक लिया हुआ है। आप इसे किसी भी फैब्रिक में से बना सकते हैं। तो पूरा जो एक मीटर फैब्रिक है उसे मैंने फोर फोल्ड करके बिछाया हुआ है। जो मेरी साइड है उसकी बंद वाली साइड है और जो ऊपर की साइड है वो इसकी खुली हुई साइड है। इस तरह से मैंने इसे फोर लेयर में बिछाया हुआ है। और इसकी जो लंबाई है वो मैंने 26 इंच की रखी है। ये 25 इंच की लंबाई हमारी रेडी होगी। आप अपनी पसंद से लंबाई कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो मुझे 25 इंच की ही लंबाई चाहिए थी। अभी ऊपर से शोल्डर के लिए हमें साढ़े छः इंच पर निशान लगाना है, क्योंकि हम इसे स्लीवलेस बनाने वाले हैं तो शोल्डर हमें साढ़े छः इंच का लेना है। और आर्म होल की लंबाई के लिए भी हमें साढ़े छः इंच पर ही निशान लगा देना है। साढ़े छः इंच पर निशान लगाते हुए एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देंगे। जितना हमने शोल्डर लिया है उतना ही हमें आर्म होल भी लेना है। अभी यहाँ से हम चेस्ट का मेज़रमेंट लेंगे। तो आपकी बेबी की चेस्ट का जो भी मेज़रमेंट हो उसका चौथा भाग करना है और उसमें हमें दो इंच ऐड कर देना है सिलाई मार्जिन के लिए। तो मैंने नौ इंच पर निशान लगाया है। चेस्ट का फोर्थ पार्ट करके दो इंच एक्स्ट्रा लेना है। अभी बैक आर्म होल के लिए हमें डेढ़ इंच पर निशान लगाना है और फ्रंट आर्म होल के लिए एक इंच पर निशान लगाना है और दोनों निशानों पर हमें राउंड शेप ड्रॉ कर देना है फ्रंट और बैक आर्म होल के लिए। अभी ऊपर से एक निशान हमें 12 इंच पर लगाना है, जहां से हम कमर का मेज़रमेंट लेते हैं, और दूसरा निशान हमें 16 इंच पर लगाना है, जहां से हम हिप का मेज़रमेंट लेते हैं। तो एक निशान हम 12 इंच पर लगाएंगे और एक निशान हमें 16 इंच पर लगाना है। अभी जहां पर हमने 12 इंच पर निशान लगाया है वहां पर हमें कमर का मेज़रमेंट लेना है। तो आपकी बेबी की कमर का जो भी मेज़रमेंट हो उसका चौथा भाग करना है और उसमें दो इंच ऐड कर देना है सिलाई मार्जिन के लिए। तो मैंने आठ इंच पर निशान लगाया है। अभी जहाँ पर हमने 16 इंच पर निशान लगाया है वहाँ से हमें हिप का मेज़रमेंट लेना है। तो आपकी बेबी की हिप का जो भी मेज़रमेंट हो उसका चौथा भाग करना है और उसमें भी हमें दो इंच ऐड कर देना है। तो मैंने साढ़े नौ इंच पर निशान लगाया है। अभी जितना निशान हमने हिप के लिए लगाया है उतना ही निशान हमें नीचे से भी लगाना है, यानी कि हिप की चौड़ाई का चौथा भाग करके दो इंच एक्स्ट्रा लेना है फोल्डिंग के लिए। तो नीचे से भी हमें साढ़े नौ इंच पर ही निशान लगाना है। अभी तीनों निशानों को इस तरह से मिलाते हुए हमें साइड से भी लाइन ड्रॉ कर देनी है और फिटिंग की भी हम लाइन ड्रॉ कर देंगे ऊपर से लेकर नीचे तक। तो देखिए इस तरह से हमने लाइन ड्रॉ कर ली है। अभी गले की चौड़ाई के लिए हमें ढाई इंच पर निशान लगाना है, क्योंकि हम आगे से इसमें डीप नेक बनाने वाले हैं तो गले की चौड़ाई हमें ढाई इंच की लेनी है। और पीछे की गले की लंबाई के लिए हमें तीन इंच पर निशान लगाना है और आगे की गले की लंबाई के लिए हमें पाँच इंच पर निशान लगाना है।
और दोनों निशानों पर हमें राउंड शेप ड्रॉ कर देना है फ्रंट और बैक नेक के लिए। देखिए इस तरह से। अभी जहाँ पर हमारी आर्म होल वाली लाइन है वहाँ पर आधा इंच पर निशान लगाना है और शोल्डर स्लोप के लिए एक तिरछी लाइन ड्रॉ कर देनी है। अभी सबसे पहले हमें बैक नेक और बैक आर्म होल से इसकी कटिंग कर देनी है। तो जैसे हमने ड्रॉ किया है बिल्कुल वैसे ही हमें इसकी कटिंग कर देनी है। अभी जहाँ पर हमारी कमर वाली लाइन है और हिप वाली लाइन है वहाँ पर हमें छोटा सा कट लगा देना है। तो देखिए इस तरह से मैंने कटिंग कर ली है। अभी हमें इसमें से एक पार्ट को निकाल लेना है और एक पार्ट को निकालने के बाद हम इसे वापस से डबल फोल्ड कर लेंगे और फ्रंट नेक और फ्रंट आर्म होल की कटिंग कर देंगे। तो देखिए इस तरह से मैंने कटिंग कर ली है और ये हमारे दो पार्ट है आगे और पीछे के लिए। अभी सबसे पहले हम इसका नेक बनाएंगे, तो उसके लिए मैंने ये तिरछी पट्टी कट की हुई है। इसे सीधी साइड से ही गले के ऊपर रखना है और इसके ऊपर हमें सिलाई लगा देनी है और पट्टी को डबल फोल्ड करते हुए अंदर की साइड पर मोड़ देना है। और इसी तरह से फ्रंट नेक के ऊपर भी हम तिरछी पट्टी अटैच कर लेंगे और इसे डबल फोल्ड करते हुए अंदर की साइड पर मोड़ देंगे। तो देखिए मैंने फ्रंट नेक पर भी और बैक नेक पर भी तिरछी पट्टी अटैच कर ली है। अभी एक पार्ट को हमें सीधा रखना है और उसके ऊपर दूसरा पार्ट हम उल्टा रखेंगे और इसके शोल्डर जॉइंट कर लेंगे। तो देखिए मैंने इसके शोल्डर जॉइंट कर लिए हैं। अभी हम इसका आर्म होल रेडी करेंगे। तो आप चाहे तो इसमें स्लीव भी लगा सकते हैं, लेकिन मैं इसे स्लीवलेस बनाने वाली हूँ। तो आर्म होल के ऊपर भी हमें तिरछी पट्टी अटैच करनी है, तो पट्टी को सीधी साइड से ही रखते हुए हम सिलाई लगाएंगे। उसके बाद हम पट्टी को डबल फोल्ड करते हुए अंदर की साइड पर मोड़ देंगे और इसी तरह से दूसरे साइड के आर्म होल के ऊपर भी हमें तिरछी पट्टी अटैच कर लेनी है और इसे डबल फोल्ड करते हुए अंदर की साइड पर मोड़ देना है। तो देखिए मैंने आर्म होल पर तिरछी पट्टी अटैच कर ली है दोनों ही साइड से। अभी इसे हमें उल्टा कर देना है और जहाँ तक हमने हिप लाइन के लिए कट लगाया था वहाँ तक हमें दो इंच का गैप रखते हुए इसकी फिटिंग कर लेनी है। दोनों ही साइड से जहाँ तक भी हमारी हिप लाइन है वहाँ तक दो इंच का गैप रखते हुए हम इसकी फिटिंग कर लेंगे। उसके बाद जो नीचे के चाक है उसे हमें डबल फोल्ड कर लेना है और इसके ऊपर हमें सिलाई लगा देनी है। तो दोनों ही साइड के चाक को हमें डबल फोल्ड कर लेना है और इसके ऊपर हम सिलाई लगा देंगे। इसी तरह से दूसरी साइड पर भी हमें चाक को डबल फोल्ड कर लेना है और इसके ऊपर हमें सिलाई लगा देनी है। ऊपर और नीचे के दोनों ही साइड के चाक को हम डबल फोल्ड करते हुए इसके ऊपर सिलाई लगा देंगे।
और उसके बाद जो नीचे वाली बॉर्डर है उसे हमें सिंपली डबल फोल्ड कर लेना है और इसके ऊपर हमें सिलाई लगा देनी है। ऊपर और नीचे वाले दोनों ही पार्ट्स की बॉर्डर को डबल फोल्ड करते हुए इसके ऊपर हम सिलाई लगा देंगे। तो देखिए जहाँ तक हमारी हिप लाइन है वहाँ तक हमें दो इंच का गैप रखते हुए इसकी फिटिंग कर लेनी है। तो दो दो सिलाइयाँ हम लगा देंगे। उसके बाद जहाँ तक हमने सिलाई लगाई है वहाँ पर हमें एक छोटा सा कट लगाना है। दोनों ही साइड से जहाँ तक हमारी हिप लाइन है वहाँ पर हम छोटा सा कट लगाएंगे। कट लगाने से क्या होता है कि अगर हम चाक फोल्ड करते हैं तो बहुत ही फिनिशिंग से हमारे चाक फोल्ड हो जाते हैं। उसके बाद हमें चाक को इस तरह से डबल फोल्ड कर लेना है और इसके ऊपर हमें सिलाई लगाते जाना है। तो कोने पर अच्छे से हम इसे फोल्ड कर लेंगे और इसका कोना निकाल लेंगे। तो कोने के ऊपर हमें एक बॉक्स बनाते हुए इसमें सिलाई लगानी है, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं बिल्कुल उसी तरह से। उसके बाद दूसरी साइड के चाक को भी हम अच्छे से फिनिशिंग से डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा देंगे, ऊपर से लेकर नीचे तक। और इसी तरह से दूसरी साइड के चाक को भी हमें डबल फोल्ड कर लेना है और इसके ऊपर हमें सिलाई लगा देनी है। और किनारे के ऊपर भी हम सिलाई लगा देंगे तो ये चाक हमारे अच्छे से फिनिशिंग से लग गए हैं। उसके बाद जो नीचे वाली बॉर्डर है उसे हमें सिंपली डबल फोल्ड कर लेना है और इसके ऊपर हमें सिलाई लगा देनी है। आगे और पीछे वाला जो पार्ट है उसकी बॉर्डर को हम डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा देंगे। तो देखिए हमारे चाक कितनी फिनिशिंग से फोल्ड हो चुके हैं, आप देख सकते हैं। तो देखिए इस तरह से हमने इसकी फिटिंग भी कर ली है और ऊपर और नीचे के चाक को भी हमने फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा दी है और दूसरी साइड पर भी हमने हिप लाइन तक इसकी फिटिंग कर ली है और नीचे के चाक को भी हमने फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा दी है और नीचे वाली जो बॉर्डर है उसे भी हमने फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा दी है। और इसी के साथ ये हमारी short baby kurti बनकर रेडी हो चुकी है और यह है इसका फाइनल लुक। और इसके नीचे पहनने के लिए मैंने अफगानी सलवार बनाई हुई है, जिसका tutorial मैं आपके साथ इसके पहले वीडियो में शेयर कर चुकी हूँ, तो आप जाकर चेक कर सकते हैं या फिर मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। सो फ्रेंड्स, आई होप आपको आज का ये tutorial पसंद आया होगा। अगर आपको आज का ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कर देना और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में उस बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि आपको हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। और आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मेरा ये वीडियो देखने के लिए thank you so much guys.